नमस्ते बच्चों आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर स्वागत है बच्चों मैं हिंदी डिक्टेशन बोल रही हूं आप लोग प्रेक्टिस कीजिए सुरू से अंत तक लिखें बीच में ना रुकें बीच में रुकने से स्पीट बिगण जाती है तो आप हमारी साथ फ्ल लिए निकाला इसके लिए हम आभारी हैं और अब मैं उनसे अनुरोद करूंगा कि इस सम्मेलन में आए हमारे साथियों तथा अधिकारियों का मार्ग दर्सन करें ग्रह मंत्री जी के स्वागत भासण के बाद प्रदान मंत्री सिरी राजीब गांदी ने दरण और विश्वास भरे सब्दों में सम्मेलन में उपस्तेत अधिकारियों को संबोदेत किया संचेप में उन्होंने कहा कि भारत में बहुत सी भासाएं बोली जाती हैं लेकिन हिंदी को सबसे ज्यादा लोग समझते हैं और बोलते हैं इसलिए हिंदी को हमने राजबासा बनाने के लिए चुना है यही नहीं हिंदी का एक अपना इतियास भी है और यह समझने तो लगे कि दीश में सब लोग हिंदी बोलने और समझने लगे इस दिशा में काफी काम भी हुआ है लेकिन जैसा कि आप ग्रह मंतरी जी ने कहा कि जिस गती से और जिस तेजी से काम होना चाहिए था सायद नहीं हो पाया है कल हमारा एक दूसरा सम्मेलन हुआ था उसमें भी कई मुद्दे उठाए गए थे एक मुद्दा जो सामने उभर कर आया वह यह था कि आज भी सरकार का काम उचित भासा में हिंदी में नहीं हो पा रहा है जबकि जो आकड़े पेश किये गए थे उसके हिसाब से किसी विभाग में 99 प्रतिसत किसी में 98 प्रतिसत और किसी में 95 प्रतिसत अधिकारी और कर्मचारियों को हिंदी का कार सादक ग्यान था हमें यह सोचना होगा कि ऐसा क्यों हो रहा है यदि लोग हिंदी समझते हैं तो हिंदी में काम क्यों नहीं हो पाता क्या हमारे आकड़े ठीक हैं क्या सचमोच 99 प्रतिसत लोग हिंदी अच्छी तरह समझते हैं या यह आकड़े केवल प्रोत साहान बत्ता लेने के लिए ही है यदि हिंदी का पिरचार होना है और हिंदी में काम होना है तो हमें अच्छी तरह से हिंदी की जानकारी करनी होगी खासतोर जब कानूनी काम और संसत का काम होता है हमें यह भी सोचना होगा कि हम किस कारण से इस दिसा में पीछे रह गई हैं कहां पर हमने ध्यान नहीं दिया और उसे ठीक करने के उपाई भी सोचने होंगे हिंदी का पिरचार करते हुए हमें यह भी ध्यान में रखना होगा कि दूसरी भासा बोलने बाले लोगों को यह अनभाव नहीं होना चाहिए कि उनके उपर हिंदी जवरदस्ती थोपी जा रही है क्योंकि अगर उन्हें यह लगा तो बे विरोध करेंगे जो काम हम पियार से और समझा कर कर सकते हैं वह जवरदस्ती करने से नहीं हो पाईगा साथ साथ हमें यह भी देखना है कि भारत जैसे बड़े देश जिसमें इतनी भासाएं बोली जाती हैं वहां यह भी आवस्त्याग है कि एक भासा ऐसी हो जिसे सब लोग समझें और जो पूरे देश को एक सूत्र में बान सकें हमने इसके लिए हिंदी को चुना है आपको डिक्पिशन अच्छी लगे तो आप लाइक करें सब्सक्राइब करें है तो जाताँ है